हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं अर्जुन सक्सेना, आपका साइंस टीचर। स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे। आज की जो क्लास में हम लोग पढ़ेंगे बच्चा, वो पढ़ेंगे force and law of motion में law of motion को। Law of motion में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो आज पढ़ेंगे फर्स्ट law of motion को। ठीक है, क्या पढ़ेंगे? फर्स्ट law of motion को। लेकिन उस चीज से पहले हम लोग देखते हैं कि लास्ट वाली क्लास में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। हम लोगों ने पढ़ा था Force क्या होता है, Force की यूनिट क्या होती है, Force का फॉर्मूला क्या होता है, Force को किससे डिनोट करा जाता है, Force के टाइप कितने होते हैं, बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड Force, कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट Force. लेकिन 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 मैंने एक कमेंट देखा था जो कि था हर्ष माथुर जी का। तो हर्ष माथुर जी ने कहा था कि सर मेरे को बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड Force एक बार बता दीजिए तो बड़ी सहायता होगी। देखो बच्चा, अब आप लोग कहेंगे कि सर मान लीजिए 50 स्टूडेंट आपकी क्लास ले रहे हैं, लेट सपोज, ठीक है, उससे ज्यादा लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। 50 स्टूडेंट में से ओनली वन स्टूडेंट का ये डाउट है, तो क्या आप एक स्टूडेंट के लिए वो सारी चीजें बताएंगे? मैं आपको एक प्रैक्टिकल मेथड बताता हूं, आप अपनी क्लास में करिएगा जो आप स्कूल में जा रहे हैं। देखिए, अगर 50 बच्चों की क्लास है बेटे, तो उस 50 बच्चों की क्लास में यदि एक बच्चे ने कहा कि सर मेरे को डाउट है, लेकिन मैं गारंटी ले रहा हूं कि सिर्फ वो एक का डाउट नहीं होगा, अप्रॉक्स अप्रॉक्स 15 टू 20 बच्चे उस डाउट से ग्रसित होंगे, उस वो डाउट उनके जहन में चल रहा होगा, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ संकोच की वजह से पूछते नहीं है। तो इस वजह से अगर मैंने उस बच्चे का डाउट बता दिया तो ऑटोमेटिकली वो 15 से 20 बच्चों का डाउट क्लियर हो जाएगा। बहुत छोटा सा डाउट है, जल्दी से क्लियर करके आगे की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि बच्चा क्या होता है बैलेंस्ड Force, क्योंकि बच्चे का डाउट था कि सर मेरे को बैलेंस्ड Force और अनबैलेंस्ड Force समझ में नहीं आया। ध्यान से देखो, वैसे आज आना चाहिए था लेकिन किसी कारणवश नहीं आया, तो मैं फिर से बता देता हूं, ध्यान से देखेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये मैंने एक टिश्यू पेपर लिया है, ठीक है। अब इस टिश्यू पेपर को, वही वाला एग्जाम्पल है जो मैंने कल दिया था आपको, इस टिश्यू पेपर को मैंने क्या करा, फोल्ड कर दिया। क्या करा बेटा, फोल्ड कर दिया। फोल्ड करने के बाद अब मैं इस टिश्यू पेपर को इधर से खींच रहा हूं, इधर से भी खींच रहा हूं। आप देख सकते हो बहुत टाइट है, बहुत हाईली लाइक टेंशन वाला है, इसमें इस पे टेंशन बहुत अच्छा खासा लगा हुआ है। तो आप देखोगे कि क्या ये टिश्यू पेपर फट गया, क्या ये टिश्यू पेपर कहीं, अरे क्या ये टिश्यू पेपर कहीं भी मूव कर रहा है? ना तो ये इधर जा रहा है ना ही ये इधर जा रहा है। मैं ऐसे ले जा रहा हूं, लेकिन अगर मैं Force इक्वल रख रहा हूं तो क्या ये मूव कर रहा है? नहीं कर रहा है। दैट मींस, दैट मींस बेटा कि जो Force लग रहा होगा वो Force आपका क्या होगा, बैलेंस्ड Force। मतलब क्या है सर, एक बार फिर से आप देखिए, यहां पे मैंने एक डिजाइनर बॉक्स बनाया, ठीक है।
अब इस डिजाइनर बॉक्स का मैंने जो पोजीशन रखा बेटे वो रखा ए। क्या रखा? ए पोजीशन पे। अब आप ध्यान से देखिए, इधर से एक इस पे Force लग रहा है दैट इज 5 न्यूटन। कितने न्यूटन का Force है? 5 न्यूटन का। और इधर से एक Force लग रहा है that is also what? 5 newton. ये भी कितने का है Force? 5 न्यूटन का। ध्यान से देखिए, मैंने आपको बताया था Force बेटे कौन सी क्वांटिटी होती है, वेक्टर होती है कि स्केलर होती है। तो आप मेरे को कहेंगे कि सर Force में मेरा मैग्नीट्यूड भी आता है। मैग्नीट्यूड मतलब जान रहे हैं ना आप सभी लोग, मैग्नीट्यूड का मतलब जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, और ये मेरा डायरेक्शन भी शो करता है। और बच्चा हम लोग जानते हैं ऐसी कोई भी क्वांटिटी जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन आपका गिवन हो वो हमारा क्या कहलाता है? वेक्टर क्वांटिटी। तो Force मेरा वेक्टर क्वांटिटी है। अब आप लोग ध्यान से देखिए कि इधर जो Force लग रहा है दैट विल F1 और इधर जो लग रहा है दैट इज F2। जो इस डायरेक्शन में Force लगा, लेट सपोज मैंने उसको कहा प्लस फाइव न्यूटन, ठीक है। अब ये जो F2 Force है वो F1 के उल्टी डायरेक्शन में आ रहा है। कैसी डायरेक्शन में आ रहा है? उल्टी डायरेक्शन में। सो, मैं क्या कहूंगा, plus five newton minus five newton. और अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो it will become equals to zero. और जीरो मेरा क्या है? Resultant force. रिजल्टेंट Force का मतलब मेरा टोटल Force कितना लग रहा होगा। And mark my word, if the resultant force बच्चा is equals to zero, अगर मेरा resultant force ही जीरो के बराबर है, then we call this kind of a force is known as a balanced force. क्या होता है ये? Balanced force. सर एक बार और थोड़ा आप डे टू डे लाइफ की तरह समझाओ ना, जो हम लोग लाइव एग्जांपल देखते हैं। आप सपोज करिए कि ये एक बॉटल है और ये दूसरी एक बॉटल है। मैं इसका लेबल हटा दूं वरना कॉपीराइट आ जाएगा, ठीक है। चल हट जाओ हट जाओ भाई, label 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 हट गया हट गया हट गया। Okay, now you can see that ये एक मेरे पास बॉटल है और ये एक मेरे पास बॉटल है। लेट सपोज ये दोनों की दोनों बॉटल एक ही वेट की है, तो क्या मेरा हाथ कहीं भी ऊपर नीचे हो रहा है? नहीं हो रहा है। दैट मीन्स जब बॉटल का वेट इक्वल है और किसी भी डायरेक्शन में मेरा जो पोजीशन है वो चेंज नहीं हो रहा है, that kind of a force basically is known as a बेटे बैलेंस्ड Force, because इसमें जो रिजल्टेंट है वो किसके बराबर है? Equals to zero. नाउ अब आप क्या सपोज करेंगे कि जो F2 की पोजीशन है, किसकी पोजीशन है बेटे? जो F2 की पोजीशन है, let suppose that is 10 newton, ठीक है। रिजल्टेंट Force निकालने का तरीका वही है। मैं क्या करूंगा, 10 newton minus 5 newton will become equals to 5 newton, ठीक है। और ये मेरा क्या है, एज you know that ये मेरा क्या रहता है, रिजल्टेंट Force. क्या रहता है, रिजल्टेंट Force. अब आप यहां पे देख रहे हो कि बेटे रिजल्टेंट Force क्या इक्वल्स टू जीरो है? आप कहोगे नहीं है sir, resultant force equal to zero नहीं है, जीरो के बराबर नहीं है। तो मैं कहूंगा if the resultant force is not equals to zero then you have to say that that kind of a force is known as a unbalanced force. इसको हम लोग किस नाम से जानेंगे, अनबैलेंस्ड Force. मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूं, ध्यान से देखिए। मैंने कहा लेट सपोज ये दोनों बॉटल अलग-अलग, अ, साइज और शेप की हैं, ठीक है, बट लेट सपोज ये दोनों बॉटल का वेट एक है, 5 ग्राम 5 ग्राम, ठीक है। अब मैंने इन दोनों बॉटल को ऐसे हाथ में रखा, क्या कहीं भी मेरी बॉडी मूव कर रही है? नहीं कर रही है। इट मींस मैं क्या हुआ, बैलेंस्ड। अब आप सपोज करिए इसकी वेट की जगह यहां पे Force है, इधर 5 न्यूटन का, इधर 5 न्यूटन का, क्या मेरी बॉडी कहीं मूव कर रही है? नहीं कर रही है। That means that kind of a force is known as a balanced force. But now suppose that कि यहां पे जो वेट है वो ज्यादा है इधर के कंपैरिजन, लेट सपोज यहां पे 10 ग्राम है, यहां पे 5 ग्राम है, तो मेरी बॉडी कहां की ओर मूव करेगी? इधर की ओर मूव करेगी। क्यों? क्योंकि यहां पे फोर, यहां पे वेट क्या है, ज्यादा है। अब इस वेट को हटाते हैं, Force लगाते हैं। मैंने कहा यहां 10 न्यूटन, यहां 5 न्यूटन, मेरी बॉडी किधर की ओर मूव कर रही है? इधर की ओर मूव कर रही है। और that kind of a force is known as a, that kind of a force is known as a unbalanced force. इस Force को हम लोग किस नाम से जानते हैं बेटे? अनबैलेंस्ड Force के नाम से। अब आशा कर रहा हूं माथुर जी आप लोगों को आपको क्लियर होगा, ठीक है। चलिए आगे की ओर देखते हैं। ये हो गया कि लास्ट क्लास में मैंने क्या पढ़ा, आपको क्या डाउट है, वो सारी चर्चाएं हम लोगों ने कर ली। अब हम लोग आगे की ओर मूव करते हैं। ये आप लोगों को वो वाली क्लास में बता चुका हूं कि बैलेंस Force क्या होता है, अनबैलेंस्ड Force क्या होता है। अब जो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ने वाले हैं वो बेटे पढ़ने वाले हैं फर्स्ट Law of Motion. आप कहोगे सर ये तो बहुत इजी है। हाँ इजी है, इजी है, लेकिन इस लॉ पे मैं डायरेक्ट नहीं आ रहा हूं। मैं सबसे पहले किसकी बात करूंगा बच्चा? मैं बात करूंगा मास और इनर्शिया। होता क्या है सर, एक्सप्लेन करो। मैंने कहा बिल्कुल करते हैं। मैंने कहा कि ये बॉटल है, ये भारी बॉटल है, मैं इसको साइड में रखता हूं, ये हल्की बॉटल को उठाता हूं, ठीक है। मैंने कहा ये बॉटल है, इस बॉटल को अगर मैं ऐसे छोड़ रहा हूं तो ये नीचे की ओर मूव कर रही है, देखो छोड़ रहा हूं नीचे की ओर मूव कर रही है, छोड़ रहा हूं नीचे की ओर मूव कर रही है। तो नीचे क्यों मूव कर रही है? बिकॉज एक Force लग रहा है। That kind of a force is gravitational force. और ग्रेविटेशनल कॉन्टैक्ट होता है कि नॉन कॉन्टैक्ट होता है? आप कहोगे सर नॉन कॉन्टैक्ट होता है, लेकिन जो मैं ऐसे Force लगा रहा हूं that that is calling as a contact force. लेकिन जब मैं छोड़ रहा हूं तो ये नीचे किसकी वजह से आ रही है? ग्रेविटेशनल। किसकी वजह से आ रही है? ग्रेविटेशनल। इतनी बात आप लोग समझ पा रहे होंगे, क्लियर है? ध्यान से अब बात को सुने।
मैंने कहा कि ये जो धरती माता है, इनको मैंने कहा कि धरती माता इस बॉटल पे Force ना लगाओ, इसको ऐसे का ऐसे ही रहने दो। तो अगर अब मैं इसका वेट निकालूंगा, अब आप ध्यान समझिएगा, अगर मैं इसका अब वेट निकालूंगा, दैट इज व्हाट मास. मतलब क्या है सर, एक बार ध्यान से देखिए। मैंने कहा बेटे कि आप ध्यान पूर्वक ये देखें कि मास नहीं सॉरी वेट मेरा किसके बराबर होता है, मास के, that is content of the body. मतलब क्या है, जो बॉडी के अंदर चीजें हैं वो हमारा क्या है, मास। और जब उसी मास पे ग्रेविटी लगने लगे तो वो मेरा क्या कंसीडर कहलाता है, वेट। लेकिन अगर मैं इस ग्रेविटी को गायब कर दूं, दैट इज व्हाट मास. इतनी बात समझ में आ रही है कि नहीं? इतनी बात समझ पा रहे हैं, हाँ या ना? हाँ या ना? वेट क्या है? जो मास मल्टीप्लाई बाय ग्रेविटी। और मास क्या है? Actual content of the body without any external force, बिना किसी Force के। अब ध्यान से समझिए, मास अगर आपको क्लियर है तो अब मैं बात करूं इनर्शिया के बारे में कि इनर्शिया क्या होता है। ध्यान से देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को मेरे को एमएमए देखने का बहुत शौक है। एमएमए आप लोग अगर बच्चे जान रहे हो कि एमएमए क्या होता है तो आप लोग मेरे को बताइएगा। And what is your favourite player in MMA? Like my favourite player is Khabib और एक और है कॉर्नर मैकग्रेगर, लेकिन मेरे को सिर्फ सबसे ज्यादा अच्छे लगते हैं वो लगते हैं हबीब। हबीब आ, मेरे को उनका आखिरी वाला नाम प्रोनाउंशिएट करने में दिक्कत होती है, but he is undefeated champion. Undefeated champion का मतलब है कि अभी तक उनको कोई भी नहीं हरा पाया है। और अभी जो फेवरेट है, मतलब one of my favourite and मैं बहुत प्राउड महसूस करता हूं, उनका नाम है अंशुल जुबली। अंशुल जुबली का अभी होने वाला मैच है यूएफसी का, तो मैं वो जरूर देखूंगा। ही इज लाइक कि बहुत अच्छा प्लेयर है, बहुत अच्छा प्लेयर है, ठीक है। चलो हम लोग बात करते हैं यहाँ पे। मैं बात कर रहा हूं आपसे इनर्शिया की। इनर्शिया का मतलब लाइक अंशुल जुबली। अंशुल जुबली जी कौन है? जिद्दी। उनको चाहिए कि अभी मैं जीतूंगा तो भाई मैं ये जीत के ही रहूंगा, किसी की दम नहीं है मेरे को नेक्स्ट वाला मैच जीतने से रोकने के लिए। मतलब वो जिद, ठीक है, कि किसी को भी अपने आगे झुका दे। बात समझ में आ रहे हो? That is what Anshul Jubli. Anshul Jubli एक ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने कह दिया कि अगर मैं इस बड़े से चीज या फिर इस बड़े से प्लेयर को भी हरा सकता हूं, तो वो उनका क्या है, कॉन्फिडेंस, वो उनका क्या है, जिद। और उसी जिद को हम लोग फिजिक्स की लैंग्वेज में क्या कहते हैं, इनर्शिया। क्या कहते हैं, इनर्शिया। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे अंदर अंशुल जुबली है, कैसे? मम्मी ने कहा लौकी खा ले, मैंने कहा नहीं खाऊंगा। मैंने कहा नहीं खाऊंगा। क्यों नहीं खाऊंगा? क्योंकि मेरे को जिद है कि भाई लौकी मेरे को पसंद है तो मैं क्यों खा लूं।
तो वो जो हट वाली चीज होती है, हट वाली चीज कि भाई मेरी मर्जी है, मैं ये काम करूंगा जब तक मेरे को कोई भी Force ना करे, मेरी मर्जी होगी करूंगा, नहीं होगी नहीं करूंगा। That kind of a जिद, that kind of a हट is basically known as a inertia. बात समझ में आ रही है, हाँ या ना? अंशुल जुबली जी वाला आ, मैं जी से संबोधित कर रहा हूँ, he is like my one of my favourite one, ठीक है। चलो हम लोग आगे की बात करते हैं। जैसे कि अब आप आ, सर और बताओ, सर और बताओ, मैंने कहा, मैंने कहा ध्यान से देखिएगा, मैं जब इनर्शिया की बात करता हूं तो बहुत से बच्चों के मन में ख्याल आता है पोजीशन एट रेस्ट, ठीक है। नहीं, इनर्शिया का मतलब होता है कि जिस अवस्था में आप हो, जिस स्टेट में आप हो, उस स्टेट में रहने के लिए आप जिद कर रहे हो, दैट इज इनर्शिया। मतलब क्या है सर, मतलब क्या है सर, ध्यान से देखिए। For example I am in a motion, मैं क्या हूं, मोशन में। I am in a motion, I am in a motion. और अगर मैं मोशन में हूं, अगर मैं मोशन में हूं तो इस मोशन की प्रक्रिया को बनाए रखने के लिए मेरी बॉडी क्या करेगी, जिद करेगी, अनटिल एंड अनलेस कोई एक्सटर्नल Force ना लगाए। सो जो मोशन मेरा चल रहा है, जो मोशन मेरा चल रहा है, that is what inertia, that is what inertia. Clear है बात, हाँ या ना? फॉर एग्जाम्पल सर एक बार फिर हो जाए, सर एक बार फिर हो जाए, मैंने कहा कि ये बॉटल है और ये बॉटल ऐसे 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 लुढ़क के मेरे हाथ में आ रही है, ठीक है। अभी आप ये मत सपोज करिए कि ये रेस्ट में आ गई, ये रोलिंग जो है, रोलिंग मोशन जो है इसका रुक गया, ये मत सपोज करिए। आप बस ये देखिए कि ये बॉटल ऐसे मूव कर रही है, ये बॉटल ऐसे मूव कर रही है, क्लियर है? मूव करते करते आगे की ओर आ रही है, क्लियर है इतनी बात? जब ये आगे की ओर आ रही है तो ये एक मोशन शो कर रही है, वो मोशन कंटिन्यूअसली बना रहे, कंटिन्यूअसली बना रहे, दैट इज बेसिकली उसका स्टेट। और वो अपने स्टेट को छोड़ना चाहिए नहीं चाहेगी, उस मोशन को छोड़ना नहीं चाहेगी अनटिल एंड अनलेस उस पर कोई एक्सटर्नल Force अप्लाई करा जाए। तो जो उसका स्टेट हुआ, जिसको वो छोड़ना नहीं चाह रही है, वो उसका क्या हुआ, इनर्शिया। बात समझ में आया, हाँ या ना? फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मेरे को वॉलीबॉल खेलना पसंद है, ठीक है। वॉलीबॉल में जो मेरा पोजीशन रहता था वो नेटर का रहता था, तो नेट पे रह के मेरे को ब्लॉक करना है, ठीक है, आ, उसको स्मैश के लिए बॉल बनानी है, अंडर हैंड, ओवर हैंड, सारी की सारी चीजें मेरे को पता है, मेरे को वो काम करना है। मम्मी उधर से आई, ए अर्जुन जल्दी आ बेटे, अंदर चल, अंदर खाना खाना है कि नहीं, काम करना है कि नहीं, मैं मना करूंगा, मेरे को नहीं करना। मतलब क्या है, मेरा जो स्टेट है, मेरा जो माइंड का स्टेट है उस समय, वो क्या है, खेलने का। मम्मी कह रही है काम कर ले, मम्मी कह रही है ये कर ले, मम्मी कह रही है वो कर ले, तो मैं क्या करूंगा, अपोज करूंगा। क्या करूंगा, अपोज करूंगा। लेकिन मम्मी के पास है ब्रह्मास्त्र, तो मम्मी ने कहा अभी बुला रही हूं पापा को, तो भाई भाड़ में गया इनर्शिया, पहले मैं बात सुनूंगा। क्यों सुनूंगा इनर्शिया भाड़ में मैंने क्यों जाने दिया, क्योंकि जो एक्सटर्नल Force है वो ज्यादा हो गया।
बात समझ में आ रही है? दो टाइप के Force होते हैं अपने घर में, एक F1 और एक F2। F2 सॉरी मैंने यहां पे रख दिया F2, ठीक है। अब F1 ने कहा तो मैं अपोज कर सकता हूं, लेकिन अगर F2 ने कह दिया, क्या अपोज करने की ताकत है किसी में? नहीं। आप कहोगे मेरे में है, बेटे अलौकिक शक्ति है आप में अगर आप F2 की ताकत को भी अपोज कर पा रहे हो, वैसे वो होती नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात समझते हैं। इतनी बात क्लियर है, मास और इनर्शिया समझ में आ गया, हाँ या ना? जैसे कि, जैसे कि सामने से एक ट्रेन चलती हुई आ रही है, बड़ी धीमी धीमी स्पीड पे, ऐसे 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 आ रही है, ठीक है। अब मैं उस पर Force लगा रहा हूं, भाई रुक जा, भाई थम जा, भाई हौले हौले, ठीक है। लेकिन ट्रेन आती जा रही है, आती जा रही है, आती जा रही है, मतलब ट्रेन का क्या ज्यादा है? इनर्शिया, हाँ या ना? कि तभी मेरे Force पे भी वो नहीं रुक रही है। लेकिन, लेकिन अब यहां पे बात समझिएगा कि एक टॉय कार है, क्या है? टॉय कार है। उस टॉय कार को मैं ऐसे अंगूठे से भी ऐसे कहूं, हट रुक जा, वो रुक जाएगी। तो भाई ट्रेन तो दोनों है, तो अंतर क्या है इनर्शिया को लेके? वो अंतर है मास का। किसका अंतर है बेटे? मास का। बात समझ में आया? मतलब क्या है सर? देखो मास जिसका ज्यादा होता है इनर्शिया उसका ज्यादा होता है। मतलब क्या है एक बार समझा दो तो और पल्ले पड़ेगा। ध्यान से देखो, जैसे कि मैंने ये बॉटल को उठाया, ठीक है, ठीक है। अब इस बॉटल को मैंने ऐसे रखा, ध्यान से देखिए, तो ये बॉटल आपकी क्या है? ये बॉटल आपकी क्या है? रेस्ट पे है। लेकिन जैसे ही मैंने इस बॉटल को ऐसे करा, ये बॉटल को मैंने ऐसे करा, तो ये बॉटल किसमें आ गई? मोशन में। अब आप देखो ना, रेस्ट में है, मोशन में, तो मतलब ये जो फिंगर मेरा पावर को जनरेट कर रही है, Force को जनरेट कर रही है, वो बेसिकली इसके इनर्शिया से ज्यादा है और ये नीचे की ओर लुढ़क गई। अब आप यहीं पे इस वाली बॉटल को समझें, इस वाली बॉटल को, इसमें पानी पूरा भरा हुआ है, वाटर पूरा भरा हुआ है। अब मैं ऐसे कर रहा हूं, क्या ये नीचे गिर रही है? नहीं गिर रही है। क्यों नहीं गिर रही है? क्योंकि इसका इनर्शिया मेरे इस वाले Force से ज्यादा है। लेकिन अगर मैंने ऐसे कर दिया तो ये नीचे की ओर गिर जाएगी। अब आप यहां पे दो बातें समझने वाली हैं। क्या? देखो, inertia of this body and inertia of this body is completely different, लेकिन ये दोनों की दोनों कैसी हैं? रेस्ट में। रेस्ट में होने के बावजूद, अगल बगल खड़े होने के बावजूद इसका इनर्शिया कम है इसके रिस्पेक्ट में। क्यों? क्योंकि इसका मास कम है इसके रिस्पेक्ट में। बात समझ में आया? समझ पा रहे हो कि नहीं? मतलब मैं फिर से बता रहा हूं, मास और इनर्शिया को ध्यान से समझिएगा। क्या बताया? मास होता है actual content of the body, कि जो उसकी बॉडी में उसका कंटेंट है उसको हम लोग क्या कह रहे हैं? मास। इनर्शिया क्या है? जो करंट में उसका मोशन चल रहा है या फिर स्टेट जो है वो उसका क्या है, इनर्शिया, उसमें रहने की जिद क्या है, इनर्शिया। क्लियर है? इनर्शिया कंप्लीटली डिपेंड किस पे है, मास पे। फिर से इसका मास कम, इसका मास कम, इनर्शिया मतलब इसका मास कम तो इसको अपनी पोजीशन में होल्ड करने की जिद कम। कैसे? मास कम है, हट, नीचे की ओर गिर गई, नीचे की ओर गिर गई जरा सी हट में, और हट में जरा सी गिर गई मतलब इसका इनर्शिया कम है। लेकिन अगर मैं इस बॉडी को ले आऊं और इससे कहूं हट, नहीं गिरी, लेकिन मैंने पकड़ा रखा था, ऐसा नहीं मैं, लेकिन मैं ऐसे कर रहा हूं जैसे उसको जितना मारा इसको भी उतना ही मारा, हट हट, नहीं गिर रही है। लेकिन अगर मैं जैसे ही इसको ऐसे करूं हट, तो ये नीचे की ओर गिर जाएगी। मतलब क्या है, आप देखिए ना, उस बॉडी पे और इस बॉडी पे मैंने जब इक्वल अमाउंट ऑफ Force लगाया तो वो बॉडी गिर गई, लेकिन ये बॉडी नहीं गिरी। ठीक है, दोनों रेस्ट में, लेकिन इसका इनर्शिया ज्यादा है उसके रिस्पेक्ट में। क्यों? क्योंकि इसका एक्चुअल मास कंटेंट ज्यादा है। वही ट्रेन का एग्जांपल है, टॉय कार, मास कम है तो ऐसे करोगे रुक जाएगी, अपना स्टेट चेंज कर देगी। लेकिन वहीं विशालकाय जब ट्रेन होती है तो उसका इनर्शिया ज्यादा है, दैट्स वाई उसको रोकने के लिए मेरे को Force भी ज्यादा लगाना पड़ेगा। क्यों इनर्शिया ज्यादा है? बिकॉज उसका मास ज्यादा है। क्लियर है बात, हाँ या ना? इतनी बात समझ में आ रही है? और अब आप मैं, मैं इसको और एक, एक तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, फिर मैं न्यूटन के लॉ पे आ जाऊंगा। मैं आपको बता रहा हूं, जैसे कि सपोज करिए एक छोटा सा बच्चा है और एक मैं हूं उसकी जगह। छोटे से बच्चे ने कहा कि मेरे को टॉफी चाहिए। लेट सपोज उस समय माता पिता के पास पैसे नहीं है, तो क्या वो छोटा सा बच्चा उस बात को समझेगा? वो तो जमीन पे लेटे आएगा, रोड पे लेटे आएगा, मेरे को तो टॉफी चाहिए, कैसे भी चाहिए। क्यों? क्योंकि उस समय उसका इनर्शिया ज्यादा है, जिद करने की ताकत ज्यादा है। ठीक है, लेकिन अगर मैं उसकी जगह हूं, मैंने कहा मम्मी मेरे को भी टॉफी दिला दो, मम्मी ने कहा अभी सपोज देखो अभी नहीं है, ठीक है, तो मैं कहूंगा चलो ठीक है, तो मैंने अपनी जिद को छोड़ दिया। बात समझ में आ रही है? इतनी बात अगर क्यों छोड़ दिया? क्योंकि मेरी जिद करने की ताकत कम है एज कंपैरिजन टू बच्चा। हाँ या ना? हाँ या ना? अब हम लोग आगे की और बात समझते हैं, ध्यान से देखो। The property of an object because of which it resists to get disturbed is called inertia. ऐसी प्रॉपर्टी किसी भी ऑब्जेक्ट की जो कि रेजिस्ट करे अपनी स्टेट को चेंज होने के लिए। अब यहां पे देखिए, एक चीज और मैं बता दूं, यहां पे देखिए, जैसे कि मैंने, मैंने इसको, इसको ऐसे करके घुमा दिया, ऐसे पकड़ा और ऐसे करके मैंने घुमा दिया। तो जब मैं ऐसे करके घुमा रहा हूं तो भाई आपका कहने का मतलब है कि सर अभी ये रेस्ट में है, मैंने Force ज्यादा लगाया तो ये मोशन में आ गया। अब आप कहो कि सर ये तो मोशन में ही होना चाहिए, क्यों? क्योंकि अभी तो कोई एक्सटर्नल Force लग नहीं रहा है, तो अब ये रेस्ट में क्यों आ जा रहा है बार बार, ये रेस्ट में क्यों आ जा रहा है बार बार? तो आप देखोगे बेटे इधर भी एक पिन लगी है, इधर भी एक पिन लगी है, तो ये पिन एक Force लगाएंगी, दैट इज फ्रिक्शन Force.
जो कि ये बॉडी उसका अपोज करेगी, ये बॉडी उसका अपोज करेगी और एट द एंड किसमें आ जाएगी? रेस्ट में। यही सेम चीज, यही सेम चीज मैंने कहा इस बॉटल में भी देखने को मिल रहा है। इस बॉटल में आप देखो ना, ये बॉटल ऐसे चलती हुई आ रही है। अगर मैं कहूं कि ये बॉटल कंटिन्यूअसली रोल करती जाएगी, करती जाएगी, करती जाएगी, क्या ये पॉसिबल है? हाँ पॉसिबल है, जब तक इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल Force ना लगे। कैसा एक्सटर्नल Force? मैंने कहा बेटे ये रोल कर रही है, जब रोल कर रही है तो यहां से एक फ्रिक्शन Force जनरेट हो रहा है जो कि अपोज कर रहा है इस बॉडी के मोशन का। मतलब क्या है सर? मैंने कहा बेटे ये बॉडी रोल कर रही है इस डायरेक्शन में, तो फ्रिक्शन Force कहां लगेगा? इस डायरेक्शन में। If the friction force is greater than the body of this motion in the direction, तो मतलब क्या है कि ये बॉडी आपका क्या आ जाएगी? At a rest. क्लियर है बात? इतनी बात अगर समझ पा रहे हो तो अब बेटे मास और इनर्शिया में कुछ नहीं है। अब हम लोग जरा सा डेफिनेशन देखते हैं। तो मतलब ये बिल्कुल मत समझिएगा कि जब मैं इनर्शिया लिखूं, क्योंकि बहुत से बच्चों, बहुत से बच्चे क्या, मेरे को जब मैं आपकी क्लास में था तो मैं भी यही सोचता था कि इनर्शिया मतलब कोई एक बॉडी रेस्ट में है, उसको जब हम लोग उसकी पोजीशन को हिला रहे हैं दैट इज इनर्शिया। नहीं, मैं यहां पे ये बोल रहा हूं, रेस्ट की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं यहां पे बोल रहा हूं कि कोई भी बॉडी एक स्टेट में है। अब वो स्टेट मोशन भी हो सकता है, वो स्टेट रेस्ट भी हो सकता है, वो स्टेट से अपोज करना मेरा क्या कहलाता है? इनर्शिया। मतलब क्या है, मैं अगर ऐसे हूं और मेरे को कोई धक्का दिए जा रहा है और मैं अपनी स्टेट को नहीं चेंज कर रहा हूं, मतलब मैं अपोज कर रहा हूं। मैं ऐसे चल रहा हूं और चलते हुए मैं अपने मोशन को अपोज कर रहा हूं, मतलब मैं मोशन में ही रहना चाह रहा हूं, कोई भी मेरे को मत रोको, दैट इज व्हाट इनर्शिया। तो इनर्शिया मोशन में भी होता है, रेस्ट में भी होता है, वो बस अपोज करने की ताकत होती है। क्लियर है? आगे देखते हैं यहां पे। The property of an object because of which it resists to get disturbed its state is called inertia. Inertia of an object is measured by its mass. मतलब क्या है? मास ज्यादा, इनर्शिया ज्यादा, मास कम, इनर्शिया कम। हाँ या ना? जैसे फॉर एग्जांपल जब मैं छोटा था तो छोटा था तो गांव जाओ तो गांव में एक गाय होगी और एक गाय का बछड़ा होगा। गाय का बछड़ा अगर लेटा हो तो आप उसको उठाओगे हाथ में, वो हाथ में आ जाएगा। क्या गाय हाथ में आ जाएगी? हाथ बेटे टूट जाएंगे, पीठ में स्लिप डिस्क हो जाएगा, मजा नहीं लाइफ। ठीक है, क्यों? क्योंकि उसका मास ज्यादा है तो उसका इनर्शिया ज्यादा है, बछड़े का मास कम है तो उसका इनर्शिया कम है। जरा सा उठाओ और ऐसे ऐसे डुलाओ। बात समझ में आई? चलो हम लोग बात करते हैं। Inertia is directly proportional to the mass. समझ में आया? This means inertia is increases with increases in mass. मतलब क्या है, मैंने अभी बताया मेरा मास हो जाए 200 किलो का, तो भाई साहब मेरे को हिलाने में हालत खराब हो जाएगी। और अभी तुम लोग आओ, आओ जैसे ऑफिस में आओ, ठीक है, जहां पे रिकॉर्डिंग होती है, आप लोग आए, आप लोगों ने ऐसे करा और ऐसे धक्का दे दिया, ठीक है, मैं गिर गया क्योंकि मांस का मैं अभी पतला सुकड़ा सा रखा हूं और यही मांस मेरा खली जैसा हो जाए बेटे हालत खराब हो जाएगी, दस दस लोग आ जाओ, क्रेन बुला लोगे ना तब भी ना हिला पाऊं हमको, ठीक है। तो मतलब क्या है, मास जो है, इनर्शिया जो है वो डिपेंड किस पे कर रहा है, मेरा मास पे, ठीक है। हाँ, a heavy object will have more inertia as comparison to lighter one. Clear है बात, हाँ या ना? अब ऐसे ही ध्यान से देखो ना, एक जो नवजात बच्चा है, इन्फेंट बेबी है, इन्फेंट मतलब अ न्यू बॉर्न बेबी, उसको आप एक हाथ से उठाओ और ऐसे ऐसे करो, जगलिंग करो, ठीक है, बच्चा को उठा के ऐसे ऐसे करो, मजा, माता जी के सामने और करना उसकी तो, तो और मजा, मतलब माता जी जो मतलब खरी खोटी सुनाएंगी, मजा नहीं लाइफ होगा, ठीक है। अब यहां पे अगर आप देखो कि उसी बच्चे की जगह आप मेरे को उठाओ और ऐसे ऐसे करो, बेटे हाथ में फ्रैक्चर आ जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि मेरा मास ज्यादा है उस बच्चे के मास के कंपैरिजन में, इस वजह से मेरा इनर्शिया जाता है। नेक्स्ट, इन अदर वर्ड, अगर हम इसी को अदर वर्ड में बात करें, the natural tendency of an object that resist the change in state of matter, मतलब क्या है कि भाई ऐसी टेंडेंसी जिसमें वो ऑब्जेक्ट अपने में ही रहना चाहता है, दुनियादारी से मतलब ही नहीं, लाइक मी, ठीक है, तो that is basically a what, inertia. Since a heavy object has more inertia as comparison to lighter one. Clear है? जल्दी से एक बार रीड करिए, रीड जरूर करिए, फिर मैं आता हूं तब बताऊंगा Newton law of motion, that is a first law of motion. जल्दी से एक बार देख लो। हो गया बच्चों आप सभी का। मैं आशा कर रहा हूं कि आप लोगों ने एक एक लाइन को पढ़ा होगा अच्छे से, वीडियो पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके। चलिए अब हम लोग आगे की ओर देखते हैं। आगे कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ज्यादा नहीं, दो या तीन है। चलिए देखते हैं। और ये पूरे प्योर ncert है, मैं बीच बीच में लाता रहूंगा जिससे अपना जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो इस क्वेश्चन के थ्रू वो कॉन्सेप्ट अपना क्लियर हो सके। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, which of the following has more inertia. यहां पे दो चीजें आपको दी, दे, दे रखी हैं, उन दोनों चीजों में आपको ये बताना है कि इनर्शिया किसका ज्यादा होगा। और कुछ नहीं चीजें दी रखी होंगी, बस उसका नाम दे रखा होगा कि एक ये ऑब्जेक्ट है, एक ये ऑब्जेक्ट है, किसका इनर्शिया ज्यादा है। तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है, मास पे। तो बस अपने को क्या देखना है, मास। तो जिसका मास ज्यादा उसका इनर्शिया ऑटोमेटिकली ज्यादा। क्वेश्चन देखते हैं, a rubber ball and a stone of same size, मतलब क्या है, एक ये रबर बॉल है और एक ये स्टोन बॉल है, किसका इनर्शिया ज्यादा होगा, सेम साइज का है। अब आप समझो कि यदि ये सेम साइज का है तो इसका मास कम होगा, रबर वाले का मास कम होगा और स्टोन वाले का मास ज्यादा होगा। जब स्टोन वाले का मास ज्यादा है तो ऑटोमेटिकली उसका इनर्शिया भी ज्यादा होगा, तो stone of the same size has more inertia. Next, अब बाइसिकल और ट्रेन कोई कंपैरिजन ही नहीं है। साइकिल का mass very very low as comparison to train. Cycle का मास बहुत कम होता है as comparison to train, that's why train has more inertia as comparison to cycle. तो train has more inertia. Next, अब फाइव रुपी कॉइन और अब वन रुपी कॉइन। अगर आपने फाइव रुपी का कॉइन देखा हो तो फाइव रुपी कॉइन थोड़ा सा, थोड़ा सा मोटा होता है या फिर थोड़ा सा चौड़ा होता है, ठीक है, as comparison to one rupee coin. One rupee coin बहुत पतला होता है और अगर फाइव रुपी कॉइन की बात करोगे तो इसका मास ज्यादा है एज कंपैरिजन टू दिस। अब आप कहोगे कि सर इसका भी मास कहां ज्यादा है, लेकिन कंपैरिजन में देख के अगर आप बात करो कि फाइव रुपी कॉइन का मास मेरे रिस्पेक्ट में कम है कि ज्यादा है, तो आप कहोगे कम है। लेकिन अगर मैं बात करूं वन रुपी कॉइन के कंपैरिजन में क्या है, ज्यादा है कि कम है, तो आप कहोगे ज्यादा है। यहां पे किसकी बात करी जा रही है, विद रिस्पेक्ट की, तो that's why five rupee coin has more inertia as comparison to one rupee coin. और ये आपके ncert का ही प्रश्न है। आशा कर रहा हूं कि आप लोगों को ये प्रश्न बड़े आसानी से क्लियर होगा। क्लियर है? चलिए आगे की ओर देखते हैं। नेक्स्ट बोला जा रहा है, why do you fall in the forward direction when a moving bus brake to stop and fall backward when it accelerate from the rest? अब आप ध्यान से देखिए, शायद आपको दिख पाए कि मैं ऐसे बैठा हूं, मैं मतलब आपको, आ, लोअर, आ, साइड तो मेरा नहीं दिख रहा होगा, लेकिन आप सपोज करिए कि मैं ऐसे बैठ गया, ठीक है। अब जब बैठा हूं और आप चारों तरफ सपोज करिए कि मेरे चारों तरफ बस है, मेरी कौन सी बॉडी बस के कांटेक्ट में है? कौन सी बॉडी बस के कांटेक्ट में है? लोअर बॉडी, ठीक है। तो लोअर बॉडी कैसी होगी? In a motion, in a motion. Clear है? क्लियर है? चलो मोशन में है, मोशन में है, मोशन में है। अब एकदम से ब्रेक लगाओ तो मेरी बॉडी किसमें रहना चाहेगी? मोशन में, बिकॉज वो किसमें है अभी? मोशन में, मोशन में, मोशन में है, जिसके कारण मेरी बॉडी क्या करेगी? अपोज करेगी। क्या करेगी? अपोज करेगी। अब आप ध्यान से देखिएगा, suppose that that is a bus and ये मैं हूं, ठीक है, बैठा हुआ हूं। अगर बॉडी, अगर ये बस ब्रेक लगा रही है, क्या लगा रही है? ब्रेक लगा रही है। सबसे पहले बात करेंगे बस मोशन में तो डायरेक्शन कहां होगी? आगे की ओर, ठीक है। बस अब क्या लगा रही है? ब्रेक लगा रही है, तो अपोजिट डायरेक्शन में लगाएगी, मतलब पीछे की ओर लगाएगी। अब जब बॉडी, जब बस ब्रेक लगा रही है और बॉडी कैसी है? मोशन में, तो बॉडी मोशन में ही रहना चाहेगी। कैसी रहना चाहेगी? मोशन में ही रहना चाहेगी, जिसकी वजह से बॉडी अपोज करेगी। And due to that oppose body जब ब्रेक लगाते हैं तो कहां की ओर गिरती है? आगे की ओर। क्यों? क्योंकि वो उसी डायरेक्शन में आगे की ओर जाना चाहती है जिस डायरेक्शन में बस है, क्योंकि बॉडी भी ऑटोमेटिकली क्या है? मोशन में।
क्लियर है बात, हाँ या ना? इतनी बात समझ में आ पा रही हो तो और मैं थोड़ा आगे की ओर बढ़ूं। क्या मतलब है सर? फिर से देखो, बस में बैठा हुआ इंसान, बस चल रही है, बस चल रही है मतलब बस मोशन में है, और जो उसके अंदर बैठा है वो भी मोशन में है। अगर बस में ब्रेक लगा रहे हैं तो ब्रेक कैसा लगेगा? Opposite to the direction of the motion, तो पीछे की ओर लगेगा, तो बॉडी उसका अपोज करेगी, और बॉडी किसके साथ जाना चाहेगी? बस के साथ। तो ड्यू टू दैट फिनोमिना मेरी बॉडी कहां की ओर गिरेगी? आगे की ओर। क्लियर है बात? इतनी बात अगर समझ में आ रही है तो अब इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, हाँ या ना। लेकिन अब आप सपोज करिए कि अब जो मेरी बस है, अब जो मेरी बस है वो रेस्ट में है। क्या है? रेस्ट में। तो अपन ऐसे रहते हैं। लेकिन अब आप सपोज करिए बस अगर रेस्ट में तो बॉडी भी कौन सी स्टेट में होगी? रेस्ट में। कौन सी स्टेट में होगी? रेस्ट में। लेकिन अब बस आगे की ओर मूव करना चाह रही है, मतलब क्या, एक्सेलरेट करना चाहती है, तो बॉडी क्या करेगी? अपोज करेगी, और ड्यू टू दैट अपोज अगर बस आगे की ओर जा रही है तो बॉडी किसकी तरफ जाएगी? पीछे की ओर। तभी आप देखो ना, कार, बस, ट्रेन, अगर कोई भी वो है, बाइक है, उस पर भी अगर हम लोग बैठे हैं वो रेस्ट में है, तो जब अपन चलते हैं तो बॉडी किसकी तरफ मूव करती है? पीछे की ओर। क्लियर है इतनी बात? That phenomena is basically inertia, जो कि अपोज करने पे लगता है। अब आप ध्यान से पढ़िए अलग question, why do you fall in the forward direction? Forward direction में हम फॉल क्यों करते हैं? बिकॉज फॉरवर्ड डायरेक्शन में फॉल इस वजह से करते हैं, आगे की तरफ हम लोग इस वजह से गिरते हैं, जब हम लोग ब्रेक लगा रहे हैं तो ब्रेक की डायरेक्शन पीछे की ओर है, अपन आगे की ओर जाना चाह रहे हैं, क्यों? क्योंकि अपन बस की मोशन में है, दैट्स वाई हम लोग आगे की ओर गिरते हैं, अपोज करते हैं उस ब्रेक का, ठीक है। और अगर बस रेस्ट में है तो हम पीछे की ओर क्यों जाते हैं जब बस आगे की ओर जाते हैं? क्योंकि हम अब क्या हैं? रेस्ट में। क्यों रेस्ट में? क्योंकि हम लोग बस के कॉन्टेक्ट में हैं, दैट्स वाई। क्लियर है बेटे? इतनी बात क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लोग तब सॉल्व करेंगे जब हम लोग न्यूटन का पहला नियम पढ़ लेंगे, ठीक है। इतनी बात अगर क्लियर हो तो और मैं आगे की ओर बढ़ूं, क्लियर है? चलो अब यहां पे एक बात बच्चा कंफ्यूज रहता है, क्योंकि जब मैं पढ़ाता था तो बच्चा क्या कहता है कि सर मेरे को ये सारी चीजें क्लियर आ गई, लेकिन ये मोशन और रेस्ट का मतलब मेरे को समझ में नहीं आया। मैं कैसे मानूंगा कि कोई बॉडी मोशन में है, कोई बॉडी रेस्ट में है? आप कह रहे हो कि बस में बैठा हुआ इंसान मोशन में, लेकिन जब मैं बाहर खड़े होके किसी को देख रहा हूं बस के अंदर बैठा हुआ, तो वो मेरे को रेस्ट में नजर आ रहा है, तो कैसे आप सपोज करवा रहे हो? तो मैंने कहा, अब आप ध्यान से समझिएगा मेरे वाक्य को, आपको इसमें कटाक्ष हो सकता है, ध्यान से देखिए।
मैंने कहा बेटे हर बॉडी अपने आप में मोशन में भी है, अपने आप में रेस्ट में भी है। मतलब क्या है, यदि मैं आपके सामने ऐसे खड़ा हूं तो with respect of your reference point, मैं आपके रेफरेंस, आपके नजरिए से क्या सी कैसी अवस्था में हूं, रेस्ट में हूं। कैसी स्टेट में हूं, रेस्ट में हूं। लेकिन अगर कोई मेरे को बाहर स्पेस से देखे, ऐसा कोई मैग्नीफाइंग ग्लास आ जाए कि स्पेस से देख रहा हूं, तो मैं कैसा हूं, मोशन में हूं। क्यों मोशन में हूं? क्योंकि धरती भी क्या कर रही है, गोल गोल घूम रही है और ऐसे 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 मूव कर रही है। So with respect to that earth मैं क्या हूं, मोशन में हूं। तो मोशन और रेस्ट का फिनोमेना आपको रेफरेंस पॉइंट से समझना होता है। क्लियर है बात? अगर इतनी बात और क्लियर है तो मैं आगे और बढ़ूं। क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट लॉ मेरा क्या कहता है, that is Newton first law of motion. Newton law of motion में पहला नियम क्या है, Newton first law of motion. और Newton first law of motion में क्या कहता है, any object remains in the state of rest और in uniform motion along a straight line until it compelled to change the state by applying external force. मतलब क्या है भैया, ये पूरा का पूरा लॉ अपने इनर्शिया पे ही तो बेस्ड है। मतलब क्या है, अपन भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, अपन बॉडी की पोजीशन को, अपनी बॉडी की स्टेट को चेंज नहीं करना चाहते। कब नहीं चेंज करेंगे, कब तक नहीं चेंज करेंगे, जब तक अपना एक्सटर्नल Force ना लगे। बचवा, बात समझ में आवत है कि नहीं आवत है? हाँ या ना? अगर बात समझ में आवत है तो तुम ताली बजावत है, एक बार फिर हो बजावत है। ध्यान से देखो, Newton first law of motion क्या कहता है कि अगर कोई भी स्टेट में अपन चल रहे हैं, अपन जैसे कॉकरोच, वो राघव जुयाल जो लेजेंड, ठीक है, वो अपने जिस भी स्टाइल में ऐसे की ओर मूव कर रहा है, ठीक है, अपन वो करता रह रहा है। कब तक करता रहेगा? जब तक अपन उस पर कोई भी एक्सटर्नल Force ना लगाए। जैसी लगा दे रहे हैं, अगर वो अपोज कर रहा है, दैट मीन्स वो क्या है, इनर्शिया। और यही तो मेरा लॉ कह रहा है। क्या कह रहा है? एनी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट है, वो रहना चाहता है अपने ही स्टेट में, चाहे वो रेस्ट में हो या फिर यूनिफॉर्म मोशन में हो, along a straight line, until and unless, जब तक उस पे कोई भी Force ना लगाया जाए उसके स्टेट को चेंज करने के लिए। बात समझ में आ रहा है? अब ये Force भी डिपेंड कर रहा है, अगर ये Force उसके इनर्शिया से ज्यादा है देन इट इज ओनली कि वो उसका स्टेट चेंज करा पाए, लेकिन अगर कम है तो स्टेट चेंज नहीं करा पा सकता। हाँ, ये हो सकता है कि वो उसका जो मोशन में है उसकी स्पीड को धीमी करा दे, लेकिन चेंज नहीं करा पाएगा जब तक उसका Force ज्यादा ना हो। क्लियर है बात? इतनी बात अगर समझ में आ रही हो तो और मैं आगे क्यों बढ़ो। अरे भैया बढ़ो, अपन बढ़ो, आप बढ़ो भैया, हम आपके साथ हैं, ठीक है। जल्दी से एक बार ये रीड करो, तब तक मैं थोड़ा सा पानी पी लूं, ठीक है। एक बार फिर से रीड कर लो, जल्दी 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 जल्दी।
बढ़िया कोल्ड ड्रिंक है, आह मजा आ गया। लालच आई, कोल्ड ड्रिंक नहीं है, पानी है। चलो आगे की बात करते हैं। Newton first law of motion, फिर से एक बार, any object remain its state, मतलब क्या है, कोई भी ऑब्जेक्ट है वो अपनी स्टेट में रहना पसंद करता है, चाहे वो यूनिफॉर्म, चाहे वो रेस्ट हो या फिर यूनिफॉर्म मोशन हो, कोई भी एक स्ट्रेट लाइन में, अनटिल एंड अनलेस कोई भी उस पर एक्सटर्नल Force ना लगाया जाए। आगे देखिए example, if any object is in the state of rest, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट स्टेट ऑफ रेस्ट में है, it will remain in the rest, वो रेस्ट में ही रहेगा जब तक उस पर एक्सटर्नल Force अप्लाई ना करा जाए to change in state. Similarly जब तक कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है वो मोशन में ही रहेगा अनटिल एंड अनलेस कोई उस पर एक्सटर्नल Force ना लगाया जाए। अब आप कहो भैया हम तो साइकिल से जा रहे थे, भेलपूरी खा रहे थे और जाते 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 साइकिल रुक गई। काहे रुक गई भैया, कोई Force ही नहीं लगा। हमने कहा बचुआ लगा, कैसे लगा? हमने कहा साइकिल से जा रहे थे, साइकिल धरती माता के संपर्क में थी, साइकिल पीछे की ओर एक Force लगाई, धरती माता Force लगा रहे हैं, वो Force क्या है? फ्रिक्शनल Force, जिसकी वजह से रुक गई। सामने से पवन देव आ रहे थे, सामने से पवन देव, पवन देव मतलब हवा आ रहे थे, तो हवा भी एक तरीके का रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं। पीछे एक लड़के ने आपको पकड़ के खींच दिया साइकिल को, तो वो भी एक तरीके का Force हो गया। कोई भी Force हो जो कि आपकी स्टेट को चेंज कराना चाह रहा हो, और वो स्टेट अगर चेंज हो रही है जो कि इनर्शिया से ज्यादा है, आपका Force, Force जो है आपके इनर्शिया से ज्यादा है और बॉडी उसको अपोज कर रही है, यही तो न्यूटन का पहला नियम कह रहा है। आगे की ओर देखते हैं। A person standing in the bus, आपने कभी देखा होगा अपन क्या करते हैं, ट्रेन में है तो ट्रेन में ऐसे तो पकड़ेंगे नहीं, और वो जो हार्नेस होता है ऐसे तो अपन पकड़ेंगे नहीं, और ना तो उस डंडे को ऐसे पकड़ते हैं, तो अपन क्या करते हैं, हाथ ऐसे बांध लेते हैं और कान में ईयरफोन लगा के मस्त अक्षय कुमार बनते हैं, ऐसे खड़े हो जाते हैं। ठीक है, जब अपन ऐसे खड़े हो गए और भाई साहब ट्रेन ने जो ब्रेक लगाई, अक्षय कुमार से ना परेश रावल बन जाओ तो बात कहना, मतलब क्या है, आगे गिरोगे मुंह के बल। क्यों गिरोगे? क्योंकि भाई साहब आप भी कौन सी अवस्था में हो, मोशन की अवस्था में हो। क्यों हो? क्योंकि आप भी क्या कर रहे हो, आप भी क्या कर रहे हो, मूव कर रहे हो ट्रेन के रिस्पेक्ट में। ट्रेन भैया ने जब ब्रेक लगाया तो आपकी बॉडी अपोज करेगी और अपोज करेगी, जो गिरोगे आहा भाई साहब ना जन्नत का एहसास हो जाए, मतलब नाम बदल दो फिर। ठीक है, ध्यान से देखो। अब person standing in a bus, हमने ट्रेन में खड़ा करा, इनने बस में खड़ा कर दिया। Backward when bus is started. अब यहां पे भी देखने वाली बात है ध्यान से, जैसे कि जैसे कि मैं एक सर है उनके साथ आता हूं बाइक पे, सपोज that जीशान सर है, ठीक है, तो जीशान सर आगे बाइक चला रहे हैं, मैंने कहा भाई आराम से, लेकिन जीशान सर देखें धूम पिक्चर, क्या देखें धूम पिक्चर, उनने कहा बाइक तो आज उड़ेगी, उनने उड़ा दी बाइक। अब मैंने कुछ तो पकड़ा है नहीं पीछे, या फिर मैंने जीशान सर को भी नहीं पकड़ा है पीछे, तो मैं क्या करूंगा, पीछे की ओर मूव करूंगा। क्यों? क्योंकि मैं क्या हूं, रेस्ट पे, और मैं गिरूंगा पीछे मुंह के बल, ठीक है। तो मतलब क्या है, बॉडी तो अपोज करेगी ही करेगी, उसको मतलब नहीं है कि कौन अक्षय कुमार है, कौन द अर्जुन सक्सेना है। क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। This happen because the person and the bus both are in rest. While bus is not moving, that's why हम लोग क्या कहेंगे, वो भी जो पर्सन बैठा है वो भी रेस्ट में है, लेकिन जैसे ही बस मूव करती है तो हमारी बॉडी अपोज करती है कि भाई मैं रेस्ट में रहना चाहती हूँ, जिस वजह से अपन पीछे की ओर मूव करते हैं। क्लियर है? चलिए रीड कर लीजिए एक बार। A person standing in the bus falling forward if the driver, ये भी बात वही है भाई, जब कोई पर्सन खड़ा है बस में तो ब्रेक लगाया जा रहा है, किसके द्वारा, कदमों के द्वारा, किसके द्वारा, ड्राइवर भैया के कदमों के द्वारा, तो अपन आगे की ओर गिरते हैं। क्यों? क्योंकि अपन मोशन में है। क्यों? क्योंकि बस भी मोशन में है। क्यों? क्योंकि ब्रेक लग रहा है, किसकी डायरेक्शन में, opposite to the direction of the motion, और अपन कहां की ओर गिरेंगे, आगे की ओर। क्यों? क्योंकि अपन अपोज कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? अपोज कर रहे हैं। क्लियर है? चलो एक बार रीड कर लेना बेटा, ये सारी चीजें समझा चुका हूं, ठीक है। ओ ओ ओ आज की क्लास यहीं पे समाप्त। आशा कर रहा हूं आपको क्लास अच्छी लगी हो। बाय बाय, टेक केयर। नहीं यार, नहीं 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 नहीं, अभी नहीं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो, on my left hand side you will, on my left hand side and on your right hand side you will see a bunch of courses which is completely free of cost. कहां से जाएंगे? लॉग इन करें साइट पे, ऐप डाउनलोड करें और इन चीजों का लुत्फ उठाएं। नेक्स्ट आपको देखने को मिलेगा ई बुक और ई नोट्स। कहां से डाउनलोड करें? वेबसाइट पे जाएं, ऐप पे जाएं और लुत्फ उठाएं। नेक्स्ट, अब आपको यहां पे क्या है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पे अपना कनेक्शन बनता है। क्यों? क्योंकि अगर आपको ये देखना है कि अर्जुन भैया का या फिर अर्जुन सर का कौन सा शॉट आया है, कौन सा नोटिफिकेशन आया है, कब लाइव क्लास होने वाली है, कब कौन सी क्लास होने वाली है, ये सारी चीजें आपको यहां पे देखने को मिलेगी। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ऐप इंस्टॉल और वेबसाइट पे जाएंगे। लिंक कहां मिलेगी? In the description box. So this is it from my side. I hope you like the session और मेरी समझ से मैंने आपकी पढ़ाई में कुछ वैल्यू ऐड करी हो। सो इसी अच्छी बात पे वीडियो को लाइक करें, कमेंट लिखें कोई भी अगर डाउट होता है, जैसे कि आज मैंने बताया, मैं कल भी बताऊंगा आपको। So this is it from my side. Bye bye, take care.